Good morning to all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। पिछली दो कक्षाओं में हमने मानव का जो क्रमिक विकास हुआ उसके बारे में जाना और हमने जाना कि किस प्रकार मानव जो है प्राइमेट से अस्तित्व में आया, उसके बाद होमोनाइड, उसके बाद होमोनिड, उसके बाद में होमो हिबलिस, होमो इरेक्टस, होमो सेपियस, इन भिन्न भिन्न प्रकार के विकास से जो है आज का मानव जो हमें दिखाई देता है जिस रूप के अंदर यहाँ तक पहुँचने की उसकी जो कहानी है हम उसके बारे में यहाँ पर अध्ययन कर रहे हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं सबसे पहले होमो हिबलिस की। होमो जो हिबलिस है इसको औजार बनाने वाला कहा जाता है। हिबलिस का जो अर्थ होता है वो क्या होता है? औजार बनाने वाला। क्या होता है इसका अर्थ? औजार बनाने वाला। उसके बाद में सेकंड जो हमारे पास पार्ट आ रहा है वो आता है होमो इरेक्टस का। होमो इरेक्टस वो मानव थे पहली बार जो है पांव पे चलना शुरू हुए, दो पांवों पर, दो पैरों पर चलने वाला बोला जाता है इसको। थर्ड हमारे पास आता है होमोसेपियस और इसको बोला जाता है बुद्धिजीवी। यानी कि पहली बार मानव के अंदर किसका जन्म हुआ? बुद्धि का जन्म हुआ। ये तीन महत्वपूर्ण जो है होमो के हमारे पास वर्ग हैं। और पिछली कक्षा में मैंने आपको बताया था कि होमो जो शब्द है वो लातिनी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ क्या होता है? आदमी होता है। अब हम यहां पर बात कर रहे हैं कि जो होमो हिबलिस है उसके अस्तित्व हमें कहां से मिले, तो उसके जो अस्तित्व है वो हमें मिले इथोपिया से। सबसे पहले कहां पर मिले थे? इथोपिया में मिले थे। सबसे पहले कहां मिले हमें? इथोपिया के अंदर ये जो है हमें मिले। उसके बाद में सेकंड जो हमारे पास आता है वो आता है होमो इरेक्टस और ये हमें मिले एशिया और अफ्रीका में। इनके जो अवशेष हमें एशिया और अफ्रीका में मिले और वो जगह थी कोबीफोरा और केनिया के अंदर थी ये जगह। और अगर हम बात करते हैं होमोसेपियस की तो वो हमें कहां पर मिलते हैं? अफ्रीका में मिलते हैं। उसके बाद जो है ये जो जीवाश्म हमें दिखाई दे रहे हैं, जो अब तक हमने ऊपर जो ये जीवाश्म देखे हैं, इन जीवाश्मों का जो हमने नामकरण किया किसका नामकरण किया? इन जीवाश्मों का, होमो का। तो हाइडलबर्गेसिस, ये जर्मनी के अंदर एक जगह थी। कहां पर जगह थी? एक जर्मनी में। कहां थी? जर्मनी में। ये दोनों ही जगह जर्मनी में थी और हाइडल नामक स्थान पर मिलने के कारण इनको क्या बोला गया? हाइडलबर्गेसिस। क्या बोला गया? हाइडलबर्गेसिस। और नियंडरथल घाटी, सबसे पहले जब हमने इस पाठ को शुरू किया था तब वहां पर हमारे पास नाम आया था नियंडरथल, और नियंडरथल जो घाटी थी वहां पर मिलने वाला जो होमोसेपियस का जो प्राणी था उसको क्या बोला गया? नियंडरथेलेसिस। कहने का मेरा भाव आपको यहां पर यह है कि मानव का जो अस्तित्व हमें जहां पर भी मिला, जिन भी चीजों से हमें मानव को समझने में उसकी हड्डियां वहां पर मिली, उसी आधार पर हमने उस मानव का नाम क्या रख दिया? नियंडरथलसेसिस। और हाइडल में मिलने की वजह से हमने क्या रख दिया उस मानव का नाम। और ये जो मानव होमोसेपियस हमें हाइडल बर्गेसिस में मिला, उसकी जो उम्र है वो है आठ लाख वर्ष से लेकर के एक लाख वर्ष तक। और होमोसेपियस में जो मानव मिला उसकी जो उम्र थी वो क्या थी हमारे पास? एक लाख तीस हजार साल से लेकर के पैंतीस हजार साल तक का मानव हमें वहां पर उसकी हड्डियां और उसके अवशेष मिले हैं। उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास जो हमारा पॉइंट आ जाता है वो आ जाता है कि हमने तीन प्रकार के मानव के बारे में मैंने आपको बताया था। प्राइमेट जो सबसे पहले था, उसके बाद प्राइमेट से उदय हुआ होमोनाइड का, और होमोनाइड से अस्तित्व आया किसका? होमोनिड का। अब इन तीनों के अंदर क्या महत्वपूर्ण विशेषताएं थी? बहुत बार यह प्रश्न पूछा जाता है कि प्राइमेट और होमोनाइड के अंदर जो अंतर पाए जाते हैं उसका वर्णन कीजिए, या बहुत बार यह पूछा जाता है कि होमोनाइड और होमोनिड के अंदर जो अंतर थे वो बताइए, या कई बार यह पूछा जाता है कि प्राइमेट और होमोनिड के अंदर क्या अंतर थे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइमेट की। जो प्राइमेट वर्ग था उसकी जो पहली विशेषता थी उसके शरीर पे बाल थे। पहली विशेषता क्या थी? उसके शरीर के ऊपर क्या थे? बाल थे। अब आप मानव को देखेंगे तो उतने बाल नहीं है जितने बाल जो है प्राइमेट के शरीर पे होते थे। आपने बंदरों के शरीर के ऊपर देखे होंगे तो उनका पूरा जो शरीर है वो बालों से क्या होता है? ढका होता है। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात थी प्राइमेट की, इनके अंदर जो है इनकी जो माएँ होती थी जो अपने जैसे बच्चे पैदा कर सकती थी, उनके अंदर दूध की ग्रंथियां होती थी। यानी कि पहली बार जो मानव हमें दिखाई देता है वो जो मानव हमने इस धरती के ऊपर देखा पशु के रूप में, उसकी एक खास बात थी कि उसके अंदर जो है दूध वाली ग्रंथियां होती थी जिनसे वो अपने बच्चों को क्या कर सकते थे? दूध पिला सकते थे। तो आपने देखा भी होगा कि जो बंदर है, चिंपैंजी है, लंगूर है, वो आज भी जो है अपने बच्चों को क्या करते हैं? दूध पिलाते हैं। उसके बाद में तीसरी जो भिन्न प्रकार था इनका, इनके दांत जो थे अलग अलग प्रकार के थे। और चौथी जो बात थी महत्वपूर्ण वो थी कि ये अपने शरीर का जो तापमान होता था उसे स्थिर रख सकते थे। उन बालों की वजह से सर्दियों में गर्म रख सकते थे और गर्मियों के अंदर क्या रख सकते थे? ठंडा रख सकते थे। ये विशेषताएँ किसमें मिलती है? हमें सारी की सारी प्राइमेट में मिलती है। उसके बाद हम सेकंड बात करते हैं होमोनाइड की, जिसका अस्तित्व प्राइमेट से अलग होने के बाद हमारे पास जो है मौजूद हुआ था। और जो होमोनिड है, उनके अंदर जो खास बात क्या थी, इनका मस्तिष्क क्या होता था? छोटा होता था। मस्तिष्क इनका क्या होता था? छोटा होता था। और ये भी क्या करते थे? चार पांवों पे चलते थे। किस पे चलते थे? चार पायों पे चलते थे। और इस कारण जो है वो अपने पैरों का इस्तेमाल किसके रूप में नहीं कर सकते थे? हाथों के रूप में नहीं कर सकते थे। ये महत्वपूर्ण विशेषताएँ हमें किसकी नज़र आती है यहाँ पर? होमोनाइड की। अब होमोनाइड से ही होमोनिड का अस्तित्व आया तो इनका मस्तिष्क क्या हो गया? बड़ा। इनका मस्तिष्क का आकार क्या हुआ? बड़ा। और ये चार पायों की जगह किसके ऊपर चलना शुरू हो गए? दो पायों पे। कितने पायों पे चलना शुरू हो गए थे ये लोग? दो पायों पे। और दो पायों पे चलने की वजह से इनके अंदर तीसरी जो महत्वपूर्ण विशेषता थी वो क्या आ गई थी? कि ये लोग हाथों से औज़ार बना सकते थे, क्योंकि दो पायों पे चलने की वजह से उनके जो दो पैर और थे वो फ्री हुए। फ्री हुए तो उन पांवों का इस्तेमाल उसने पहली बार जो है किसके रूप में करना शुरू किया? हाथों के रूप में इस्तेमाल करना शुरू किया। तो हमारे पास ये तीन वर्ग उभर करके आते हैं प्राइमेट के। प्राइमेट खुद और उससे अस्तित्व में आने वाला होमोनाइड और उससे अस्तित्व में आने वाला होमोनिड। और उस सभी की ये महत्वपूर्ण क्या थी हमारे पास विशेषताएँ थी। उसके बाद में हमारे पास एक बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रश्न उभर के आता है कि जो ये मानव का उदय हमने देखा तो ये मानव क्या एक ही समय में एक स्थान पे पैदा हुए या फिर विश्व के भिन्न भिन्न कोनों के अंदर इनका अस्तित्व जो है भिन्न भिन्न प्रकार से हुआ? हमें यहाँ पर यह जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है हमारे लिए कि जो मानव का जो उदय है, क्या वो रियल में मानव का उदय पूरे विश्व में एक साथ हुआ या फिर उसका उदय एक स्थान पर हुआ और वहाँ से वो स्थानांतरण हुआ? उसके लिए हमारे पास दो मॉडल हैं। कितने मॉडल है हमारे पास? दो मॉडल आते हैं। पहला तो है क्षेत्रीय निरंतरता का मॉडल और सेकंड हमारे पास किसका आता है? प्रतिस्थापन का मॉडल। अब आप इनको समझने का प्रयत्न किए। प्रतिस्थापन का मतलब था एक ही स्थान पर उदय होना। प्रतिस्थापन का मतलब उनकी जो स्थापना है वो कहाँ पर थी? केवल एक ही स्थान पर थी। जबकि जो क्षेत्रीय, क्षेत्रीयता का मतलब अलग अलग क्षेत्रों में, निरंतरता का मतलब हो गया अलग अलग क्षेत्रों में एक ही समय में, यानी कि अलग अलग क्षेत्रों के अंदर मानव का उदय एक साथ होना। जैसे हमारे पास सात महाद्वीप है, हम कहते हैं एशिया में भी, अफ्रीका में भी, ऑस्ट्रेलिया में भी, अमेरिका में भी, इन इन सभी महाद्वीपों में एक साथ मानव का उदय हुआ। ऐसी जो अवधारणा है वो तो क्या कहलाती है? क्षेत्रीय निरंतरता मॉडल, कि मानव का जो उदय है वो एक साथ क्या हुआ, अलग अलग क्षेत्रों में हुआ। जबकि प्रतिस्थापन क्या कहता है कि नहीं, मानव का उदय सबसे पहले केवल एक ही स्थान पे हुआ, विश्व के अनेक कोनों के अंदर उसका उदय नहीं हुआ। अब जो लोग प्रतिस्थापन मॉडल को मानते हैं वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं, उनकी कोई एक तर्क देते हैं, कौन सा तर्क देते हैं कि शारीरिक और उत्पत्ति मूलक जो समरूपता है मानव की वो पूरे विश्व में एक जैसी है। आप चाहे ऑस्ट्रेलिया के मानव को देखें, अफ्रीका के मानव को देखें, कहीं के भी मानव को अगर आप देखते हैं तो उन सभी के अंदर सारी जो विशेषताएँ हैं वो क्या मिलती हैं, एक जैसी मिलती हैं। जबकि ये लोग क्या कहते हैं, ये सिद्धांत का पालन करने वाले, इन्होंने कहा कि आज के मानव के अंदर जो पाए जाने वाले जो लक्षण है वो भिन्न है। कहीं पर आपको गोरे लोग मिलते हैं, कहीं पर आपको काले मिलते हैं। तो इस आधार पर यह कहता है कि आज के मानव के अंदर जो लक्षण मिलते हैं वो भिन्न भिन्न प्रकार के हैं, इसलिए हम ये मानेंगे कि मानव का उदय भिन्न भिन्न स्थानों के ऊपर एक ही समय में, एक ही टाइम पे, एक ही प्रकार से क्या है, हुआ है। वो इसका विरोध करते हैं। जबकि ये जो लोग हमारे पास आते हैं वो ये किस वजह से कहते हैं, जो प्रतिस्थापन वाले हैं वो इथोपिया के ओमो स्थान के ऊपर जो साक्ष्य मिलता है उसके आधार पर ये बात कहते हैं। उन्होंने कहा कि ये इथोपिया के अंदर ओमो स्थान, ओमो स्थान के ऊपर हमें जो अवशेष मिले हैं वो अन्य स्थानों पर जो अवशेष मिले उनसे मिलते जुलते हैं, और जबकि ओमो स्थान के ऊपर जो हमें अवशेष मिलते हैं वो क्या है, सबसे पुराने हैं। क्या है, सबसे पुराने। जबकि दूसरे स्थानों पर मिलते हैं वो उतने पुराने नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि उस स्थान के ऊपर मानव का उदय बाद में हुआ, इथोपिया के अंदर मानव का उदय क्या हुआ, पहले हुआ। उसके बाद में जो हमारे पास दूसरा जो मानव आता है, कौन सा मानव के उदय का, क्षेत्रीय निरंतरता, वो कहते हैं कि होमो इरेक्टस और हाइडल, होमो हाइडलबर्गेसिस दो एक ही क्षेत्र में मिले हैं, उन दोनों में अंतर है कि दोनों की जो हड्डियाँ हमें मिली हैं उनके अंदर जो विशेषता है वो दोनों की क्या है, अलग-अलग है, जबकि वो एक ही क्षेत्र में मिली हैं। तो इसी प्रकार जो है नेक्स्ट जो हमारे पास जो पॉइंट आता है वो यहां पर, वो फिर ये लोग कहते हैं कि जो मानव का जो उदय है, इन्होंने कहा कि परिस्थितियों के अनुसार उसमें परिवर्तन हो गया, कि जो मानव था अगर ठंडे स्थान पर रहा तो उसका जो चेहरा है वो जो है गोरा हो गया, जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में रहा उसका क्या हो गया, काला हो गया। जबकि इन्होंने किसको आधार बनाया, विकास की गति। उन्होंने कहा कि मानव का जो विकास है उसकी जो गति है वो क्या है, धीमी है। लेकिन अगर हम इन दोनों का अगर आलोचनात्मक अध्ययन करते हैं तो मानव सबसे पहले किसके ऊपर पहुंचता है कि प्रतिस्थापन को ही हम महत्वपूर्ण मानते हैं, क्योंकि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने की वजह से ही मानव का जो अस्तित्व हुआ, क्योंकि जो हड्डियां मिली हैं वो हमें अफ्रीका में सबसे पुरानी मिली और अन्य महाद्वीपों में क्या मिली है उसके बाद की। तो इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि मानव का जो उदय है वो भिन्न भिन्न स्थानों पर एक साथ नहीं होने की बजाय क्या हुआ था, एक ही स्थान पर हुआ था। और वहीं से मानव जो है परिस्थितियां जब उसके अनुकूल नहीं रही तो उसने उस स्थान को छोड़ करके वो दूसरे स्थान पर क्या हो गया, चला गया। उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास जो हमारा प्रश्न यहां पर आता है वो आता है, ध्यानपूर्वक हम इसको देखेंगे कि जो मानव है, आदि मानव, उसके भोजन प्राप्ति के तरीके कैसे थे, कि मानव जो है शुरुआत के अंदर भोजन जो है कैसे प्राप्त करता था। तो चार महत्वपूर्ण तरीके थे। सबसे पहला था संग्रहण करना। मानव क्या करता था, पेड़ पौधों के जो फल फूल होते थे उन सभी को क्या कर लेता था, इकट्ठा कर लेता था और आने वाली सर्दियों के मौसम में जब फल नहीं लगते थे तो उन फलों का वो इस्तेमाल करता था, उनको सुखा लेता था, उनकी गुठलियों को खाता था। दूसरा जो तरीका था उसका कि वो शिकार करता था। जो शिकारी जो जानवर होते थे वहां पर जो उसके इर्द गिर्द रहते थे उनका शिकार कर लेता था और शिकार करने के बाद जो है उनके मांस का जो है वो सेवन करता था। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात थी अपमार्जन। अपमार्जन का मतलब क्या होता है, मान लीजिए किसी भी स्थान पर कोई जीव मर जाता है या कोई भी शिकारी जानवर किसी जीव को मार लेता है और उसका पेट भरने के बाद वो उस जी उस मांस को वहीं छोड़ करके चला जाता है, तो आदि मानव जो है उस मांस का इस्तेमाल कर लेते थे। या फिर लंबे समय तक मरने की वजह से और बहुत समय के बाद जब उसे वो मांस मिलता था तो उसकी हड्डियों के ऊपर जब वो मांस चिपका होता था उसको वो खुरच करके खाता था, उसको क्या बोलते हैं, अपमार्जन। उसके बाद नंबर चार आता है हमारे पास मछली पकड़ना। यानी कि जो नदियां होती थी उन नदियों के किनारे पर जो है सबसे पहले मानव का क्या हुआ, अस्तित्व हुआ। और मानव जो है उन नदियों के अंदर जो है जो मछलियां मिलती थी उन मछलियों का क्या कर लेता था, शिकार कर लेता था, उनको जाल डाल करके उसको क्या कर लेता था, पकड़ लेता था और उसके बाद में उन मछलियों का क्या करता था, वो सेवन करता था। क्योंकि अब तक का जो मानव था, आदि मानव, वो जो है क्या नहीं कर पाया था अभी तक, अन्न का उपयोग नहीं कर पाया था। किसका उपयोग नहीं कर पाया था वो, अन्न का उपयोग नहीं कर पाया था। तो ये महत्वपूर्ण तरीके थे जिसके द्वारा जो है मानव अपने जो है भोजन को आदि मानव जो है क्या करता था, प्राप्त करता था। और इसी के साथ जो है हमारी आज की कक्षा का समापन होता है। बाकी के अध्याय को हम हमारी आगे की कक्षा में पढ़ेंगे। Thank you.